नमस्कार। देखिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सबसे ज्यादा मेहनत कश पॉलिटिशियन है, इसमें कोई शक शुबे वाली बात नहीं है। आज तमिलनाडु में हैं, कल केरल में होंगे, परसों पश्चिम बंगाल में होंगे, बिहार में होंगे, नवादा में होंगे, उत्तर प्रदेश में होंगे। एक दिन में तीन तीन चार चार स्टेट को कवर कर लेना नरेंद्र मोदी के लिए कोई बड़ी बात नहीं है। मेहनत कश आदमी है, जमीन से उठकर ऊपर तक पहुँचे हैं और यही वजह है कि आज सारा विपक्ष इकट्ठा होकर भी नरेंद्र मोदी को हिला नहीं पा रहा है, डिगा नहीं पा रहा है, इवन परेशान भी नहीं कर पा रहा है। दूसरी ओर जहाँ पर चैलेंज है, उन्हें लगता है कि उन्हें जहाँ ज्यादा मेहनत करने की आवश्यकता है वो मेहनत करने से पीछे नहीं हटते। अब देखिए, मैं बात कर रहा हूँ उत्तर प्रदेश की आज के वीडियो में। वैसे जो पहले चरण का मतदान है वो पश्चिम बंगाल में भी होगा और तीन लोकसभा सीटें पश्चिम बंगाल की कवर होंगी, आठ लोकसभा सीटें यहाँ की भी कवर होने जा रही हैं, उत्तर प्रदेश की भी, उत्तराखंड की भी जो पाँच सीटें हैं उन पर भी चुनाव होगा, अरुणाचल प्रदेश की दो लोकसभा सीटें हैं वहां पर भी चुनाव होगा। तो पूरे देश के हर कोने-कोने में उन्नीस तारीख को चुनाव होगा पहले चरण का। लेकिन नरेंद्र मोदी छांट छांट कर उन इलाकों में कार्यक्रम रख रहे हैं, सभाएँ कर रहे हैं, रैली कर रहे हैं, जहाँ उन्हें लगता है कि पिछली बार उन्हें चैलेंज फेस करना पड़ा था। जैसे पश्चिम उत्तर प्रदेश में जिन आठ लोकसभा सीटों पर उन्नीस अप्रैल को मतदान होना है वो हैं सहारनपुर, कैराना, मुजफ्फरनगर, बिजनौर, नगीना, मुरादाबाद, रामपुर, पीलीभीत। इनमें से केवल तीन सीटें बीजेपी पिछली बार जीती थी, क्योंकि पिछली बार सपा बसपा का अलायंस था। जो सीटें बीजेपी ने जीती थी वो भी बड़े टफ मार्जिन से जीती थी, जैसे कि मुजफ्फरनगर की सीट, कैराना की सीट, काफी नजदीकी फाइट रही थी इन सीटों पर। तो बीजेपी को यह भी चैलेंज इस बार देखना था कि जो सीटें पिछली बार चैलेंज, चैलेंजिंग साबित हुई थी, चुनौतीपूर्ण रही थी, उन सीटों को इस बार किस तरीके से स्मूथ बनाया जाए और उसी हिसाब से नरेंद्र मोदी के कार्यक्रम भी प्लान किए जा रहे हैं। देखिए, बारह तारीख को वो देहरादून में होंगे और इकतीस मार्च से वो पश्चिम उत्तर प्रदेश में शुरू हो गए थे और कल यानी कि अगर मैं नौ अप्रैल की बात करूँ तो कल वो पीलीभीत में, जहाँ से वरुण गांधी का टिकट कटा है, वहाँ पर आपको सभा करते हुए नजर आएँगे। कुछ विपक्षी लोग सोशल मीडिया पर यह चला रहे हैं कि भाई जब आप उत्तर प्रदेश में इतनी सीटें आसानी से जीत रहे हैं तो आपको प्रचार करने की क्या जरूरत है।
यही बार वो मात मात खा जाते हैं। नरेंद्र मोदी किसी भी चीज पर, कयास पर, अटकलों पर काम नहीं करते हैं। उनकी अपनी एक प्लानिंग है। उन्हें लगा कि मुजफ्फरनगर लोकसभा सीट पिछली बार 5000 वोटों से जीती थी, कमजोर सीट है। पिछली बार मेरठ की सीट में 5000 का ही अंतर था जीत हार का, तो उन्हें लगा कमजोर सीट है। कुछ और सीटें हैं, जैसे कि बिजनौर सीट है, पिछली बार हार गई थी बीजेपी, सहारनपुर हार गई थी। इन सब जगह नरेंद्र मोदी रैलियां कर चुके हैं। जी हाँ, सभी में रैली हो चुकी है। 31 मार्च में हो चुकी है मुजफ्फरनगर की और मेरठ में संयुक्त रैली, जिसमें अरुण गोविल को मंच पर बुलाया था। जयंत चौधरी पहली बार नरेंद्र मोदी के साथ मंच पर उपस्थित हुए थे और सहारनपुर में रैली की। अभी गाजियाबाद में परसों उन्होंने रोड शो किया, उसकी झलक मैंने आपको दिखाई भी थी कल के शो में। तो बहुत सारी चीजें जो है नरेंद्र मोदी पहले प्लान करके रखते हैं और उसी हिसाब से काम करते हैं। कि जैसे अब मैं आपको उदाहरण के तौर में बताऊं कि गाजियाबाद में जब वो आए, गाजियाबाद का जब वो प्रचार कर रहे थे, रोड शो किया उन्होंने, वहां पर अतुल गर्ग जो सदर के विधायक हैं गाजियाबाद के शहरी सीट के, उनको टिकट दिया गया है। जनरल वीके सिंह पूर्व सेना अध्यक्ष, दो बार के सांसद हैं। लोगों में एक चर्चा फैला दी गई है पूरे इलाके में, पश्चिमी उत्तर प्रदेश में, कि ठाकुर नाराज है। ये बड़ा हास्यास्पद सा प्रचार किया जा रहा है कि ठाकुर नाराज है। जनरल वीके सिंह ठाकुर हैं, जो सेना अध्यक्ष रह चुका इंसान, वो क्या जात पात के दायरे में बांधकर आप उसको देख सकते हैं? क्या गाजियाबाद से जनरल वीके सिंह को टिकट इसलिए मिला था कि वो ठाकुर हैं? नहीं, इसलिए मिला था कि वो पूर्व सेना अध्यक्ष हैं, फौजी रहे हैं, इसलिए उनको टिकट दिया गया था। दोनों, दोनों ही टर्म में मोदी ने उनको मंत्री भी बनाया और हो सकता है कि आगे राज्यसभा में भेज दिया जाए, कुछ और कर दिया जाए। लेकिन प्रचार करने के लिए लोग बाग ये कहने लगते हैं कि साहब ठाकुर नाराज हैं। सहारनपुर का ननौता इलाका है, वहां पर एक कार्यक्रम आयोजित किया गया एक ठाकुर समाज की, राजपूत समाज की, के साहब बीजेपी का बायकाट करना है। क्यों बायकाट करना है? जिन 8 लोकसभा सीटों पर पहले चरण में मतदान होने जा रहा है, पिछली बार भी 8 की 8 सीटों पर अगर जनरल वीके सिंह को छोड़ दें, जनरल वीके सिंह का दूसरे चरण में होगा मतदान, अगर इन 8 की 8 सीटों को छोड़ दें तो इन, इन 8 सीटों पर किसी पर भी ठाकुर प्रत्याशी बीजेपी का नहीं था पिछली बार, तो फिर नाराज क्यों होंगे ठाकुर? एक अलग ही तरह की कहानी चलाई जा रही है, लेकिन नरेंद्र मोदी इससे इतर अपने प्रयासों में लगे रहते हैं। देखिए, मेरठ में पिछली बार अगर 5000 सीटों, 5000 वोट से अगर बीजेपी जीती थी तो राजेंद्र अग्रवाल 3 बार के सांसद थे, उनके खिलाफ एंटी इनकम्बेंसी बन रही थी, तो इसी वजह से, और सपा बसपा का गठबंधन था, ये मत भूलिए पिछली बार। हो सकता है कि राजेंद्र अग्रवाल चौथी बार भी सांसद बन जाते, लेकिन नरेंद्र मोदी ने एक सेफ रास्ता अपनाया कि इस बार प्रत्याशी उतारिएगा दूसरा और एक सेलिब्रिटी को उतारिए, तो अरुण गोविल को लाया गया। मुजफ्फरनगर सीट पर अजीत सिंह को संजीव बालियान ने हराया था 5000 वोट से, बड़ी कंट्रोवर्सी हुई थी।
लेकिन इस बार क्या हुआ, जयंत चौधरी आ गए हैं बीजेपी के साथ, तो फिर वहाँ पर टिकट बदलने का मतलब ही नहीं रहा, संजीव बालियान को टिकट फिर से दे दिया गया। मेरठ में सभा जो की नरेंद्र मोदी ने 31 मार्च को, उसका मैसेज बागपत में भी गया, बुलंदशहर में भी गया, गौतम बुद्ध नगर में भी गया, क्योंकि जहाँ पर वो रैली आयोजित की गई थी, प्लानिंग समझिए जरा, वो मेरठ में जो एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी है उसके पास आयोजित की गई थी, मेरठ शहर के नजदीक थी, लेकिन टेक्निकली वो इलाका आता है सरधना विधानसभा में, और सरधना विधानसभा जो है वो मुजफ्फरनगर लोकसभा सीट का हिस्सा है। तो इस हिसाब से नरेंद्र मोदी ने प्लानिंग की कि मेरठ भी कवर हो जाएगा, बागपत भी यहां से नजदीक ही है, और साथ ही साथ मुजफ्फरनगर भी कवर हो जाएगा। तो इस तरह की वो प्लानिंग करके चलते हैं। अब देखिए, सहारनपुर में एक सभा उन्होंने आयोजित की, राघव लखनपाल जो 2014 में जीते थे, 2019 में हार गए थे, उनको फिर से टिकट दिया गया। बड़ी देरी से उनका टिकट डिक्लेयर किया गया, लेकिन उनका टिकट रिपीट हुआ है, लगातार तीसरी बार प्रत्याशी बन रहे हैं। उनके समर्थन में एक जनसभा को उन्होंने संबोधित किया, क्योंकि ये सीट पिछली बार बसपा ने जीत ली थी। तो वो सुनिश्चित करना चाहते हैं कि जहां जहां पर हमारा खेल पिछली बार बिगड़ा था, इस बार खेल बिगड़ने ना पाए, खेल बन जाए। मैंने आपको बताया कि सहारनपुर में जो रैली हुई उसमें कायदे से तीन डिस्ट्रिक्ट आते हैं सहारनपुर मंडल में, सहारनपुर, मुजफ्फरनगर और शामली। इसको अच्छे तरीके से उन्होंने कवर किया है इसमें। और सहारनपुर में से ही दो लोकसभा सीटें बनती हैं, सहारनपुर की दो विधानसभा सीटें कैराना लोकसभा सीट में लग जाती हैं। तो इस तरीके से उन्होंने कैराना को भी साध लिया, जिससे बीजेपी कमजोर सीट मार रही है। वहां से इस बार समाजवादी पार्टी ने इकरा हसन को, पूर्व सांसद हैं जो स्वर्गीय मुनव्वर हसन, उनकी बेटी को टिकट दिया है। युवा है और बड़ी लोकप्रिय हो रही है वहां पर, तो उन्हें लगा कि ये सीट टफ हो सकती है, तो वहां पर भी एक सभा का आयोजन कर दिया गया सहारनपुर क्षेत्र में। तो सब चीजों को नरेंद्र मोदी लगातार मैनेज कर रहे हैं, और जयंत चौधरी के साथ आने से इन सभी सीटों पर वेस्ट यूपी में उन्हें फायदा होना ही होना है। तो उन्होंने जब ये परसेप्शन था कि सारी की सारी सीटें बीजेपी आसानी से जीत सकती है, उसके बावजूद भी कोई कोर कसर नहीं छोड़ रहे हैं। और देखिए, ठाकुरों की जो बात वीके सिंह वाली मैंने बात आपको शुरू में कही कि ठाकुर नाराज हैं। अभी क्या हुआ था कि डॉक्टर संजीव बालियान जिस दिन 31 मार्च को नरेंद्र मोदी की रैली थी, उससे एक दिन पहले डॉक्टर संजीव बालियान पर एक ठाकुर बहुल गांव में हमला हुआ, गाड़ियों में तोड़फोड़ हुई, कुछ लोग कहते हैं कि फायरिंग भी की गई, लेकिन उस मामले में कोई तहरीर पुलिस को नहीं दी गई है, सेफ रखा गया है कि आप 4, 6, 10 लोगों को आप नामजद करवाएंगे और ठाकुर समाज के लोग नामजद हो जाएंगे तो ठाकुर नाराज हो जाएंगे। इतनी बारीकी से काम कर रही है भारतीय जनता पार्टी, फूंक फूंक कर कदम रख रही है। अब देखिए, गाजियाबाद में बसपा ने नंदकिशोर पुंडीर को टिकट दे दिया, ठाकुर हैं।
कांग्रेस ने ब्राह्मण डोली शर्मा को टिकट दे दिया। डोली शर्मा पिछली बार एक लाख वोट लेने में सफल रही। तो सब चीजों को देखकर भाल कर आगे किया जा रहा है। इसी वजह से जनरल वीके सिंह का भी टिकट कटा है। उन्हें लगा कि यहाँ पर अगर लगातार दो बार से सांसद हैं और एंटी इनकम्बेंसी का अगर मामला बनता है सांसद के खिलाफ, जैसे कि अक्सर होता है कि जो सेलिब्रिटी टाइप के या बड़े चर्चित नाम होते हैं उनके खिलाफ एक एंटी इनकम्बेंसी बन जाती है, तो उस एंटी इनकम्बेंसी को कटने के, काटने के लिए भी वीके सिंह का टिकट काटा गया। तो देखिए पीलीभीत से वरुण गांधी का टिकट काटा गया है, बहुत सारी चीजें मैनेज की गई हैं। तो नरेंद्र मोदी कोशिश में है कि अपने बल से, अपनी मेहनत से और अपनी लगन से एक एक सीट को जीता जाए। और आप देखिएगा कि केवल मैं आठ लोकसभा सीटें जो पश्चिम उत्तर प्रदेश की बात कर रहा हूं, इसके अलावा उन्हें तमिलनाडु का भी पूरा चुनाव देखना है, क्योंकि तमिलनाडु में आप जानते हैं कि 39 की 39 सीटों पर पहले चरण में ही मतदान होने जा रहा है। केरल की भी कुछ सीटों पर मतदान होगा। तो ये जो सारी चीजें हैं, इन सब चीजों को फोकस करते हुए नरेंद्र मोदी तो पूरे देश में घूम रहे हैं। और दूसरी तरफ इनके उलट Akhilesh यादव हैं, जो बिल्कुल क्लूलेस नजर आ रहे हैं। शुरू से मैं दूसरी तीसरी बार इस पर मुद्दे पर मैं Akhilesh यादव को लेकर वीडियो बना रहा हूं। देखिए, Akhilesh यादव ने शुरू में टिकट बांटने में बड़ी गलतियां की। मुरादाबाद, मेरठ, रामपुर, इन सीटों पर टिकट बांटने को लेकर जो खेल हुआ वो ये दर्शाता है कि Akhilesh यादव को चुनावी सेंस नहीं है, राजनीति की कोई सेंस नहीं है। और Akhilesh यादव ने आज तक कोई चुनाव अपने दम पर नहीं जीता है। आप बताइए, 2012 में मुख्यमंत्री बनते हैं, वो चुनाव मुलायम सिंह यादव के नेतृत्व में लड़ा गया था और मुलायम सिंह यादव सीएम बनने वाले थे। Akhilesh यादव एक सांसद थे, केवल प्रचार कर रहे थे। लेकिन मुलायम सिंह यादव ने सोचा कि यार एब्सोल्यूट मेजोरिटी आ गई है और बेटे को लॉन्च करने के लिए इससे बेहतर प्लेटफॉर्म नहीं हो सकता, उन्होंने मुख्यमंत्री बना दिया। लेकिन उसके बाद क्या हुआ, दो साल बाद ही 2014 में जब चुनाव हुआ, सुपड़ा साफ हो गया सपा का, केवल चार पांच सीटें जीत कर आए, वही परिवार वाली सीटें। फिर उसके बाद Akhilesh यादव ने अगला चुनाव फेस किया 2017 का, बुरी तरह से हार गए विधानसभा का, सत्ता से बाहर हो गए। फिर 2019 में उन्हें लगा कि यार कुछ करूं कुछ करूं, मायावती के पैर पकड़ लिए, मायावती को साथ में ले आए, गठबंधन में ले आए। मायावती ने तो 10 सांसद जिता लिए अपने, इनके पांच ही रह गए। और फिर 2022 का आपने विधानसभा चुनाव देखा ही है, उसमें किस तरीके से समाजवादी पार्टी को हार का सामना करना पड़ा। वो एक अलग तरह की राजनीति करते हैं Akhilesh यादव। उनकी जो बातें हैं, उनकी जो हरकतें हैं, उनमें वही मुझे चीजें नजर आती हैं जैसे राहुल गांधी में एक जो पप्पू वाली सेंस होती है, पता नहीं क्यों मुझे वह लगता है वो पॉलिटिकली मैच्योर मुझे कभी नजर नहीं आते। अब देखिए, उन्होंने इंडिया अलायंस में 17 सीटें कांग्रेस को दे दी। समाजवादी पार्टी यहां की प्रमुख पार्टी है। शुरुआत में चर्चा ये थी कि 8-9 सीटें देंगे और 17 दे बैठे।
समाजवादी पार्टी के पास क्या प्रत्याशियों की कमी है जो इतनी आसानी से आप सीट दे रहे हैं? कांग्रेस के पास तो वैसे ही कोई नहीं है। राहुल गांधी, प्रियंका गांधी, सोनिया गांधी, सबके सब लोग मैदान छोड़कर भाग गए हैं। ऐसी स्थिति में आप, जबकि कांग्रेस बहुत कमजोर हो, उत्तर प्रदेश में उसका कोई आधार ना हो, आप किस लिए कांग्रेस को सत्रह सीटें दे रहे हैं? क्या आपको किसी और स्टेट में कांग्रेस ज्यादा सीटें दे रही है? आपको केवल उत्तर प्रदेश में ही जानते हैं लोग, उत्तर प्रदेश से बाहर समाजवादी पार्टी का कोई वजूद नहीं है। गए थे ना मध्य प्रदेश में सीटें मांगने के लिए विधानसभा चुनाव में, लेकिन कमरे के बाहर बैठाए रखा कमलनाथ ने इनको, रामगोपाल यादव और इन सब लोगों को, किसी को पूछा तक नहीं और अपने प्रत्याशी डिक्लेयर कर दिए थे। Akhilesh यादव तो बड़े तुनक मिजाज हैं, बड़े नाराज भी हुए थे, लेकिन उसके बावजूद आप सत्रह सीटें दे दे रहे हैं। तो आप अपना खेल बना रहे हैं या बिगाड़ रहे हैं खुद ही? अगर आप कम सीटों पर लड़ेंगे तो आपकी जीतने की कम संभावना है, सीटें आपकी कम आएंगी। तो ये सिनेरियो जो है Akhilesh यादव खराब करते चले जा रहे हैं। दूसरी ओर मायावती ने सपा का मुस्लिम समीकरण बिगाड़ने में इस बार कोई कसर नहीं छोड़ी। उन्होंने उन सीटों पर जहां पर समाजवादी पार्टी के या बसपा के बैनर पर पिछली बार मुस्लिम कैंडिडेट जीत गए थे, वहां पर मुस्लिम कैंडिडेट इस बार उतारे हैं। मुरादाबाद में या फिर रामपुर हो या फिर सहारनपुर हो, ज्यादातर जगह उन्होंने कोशिश की है। मायावती ने बड़ी स्ट्रेटेजिकली अपने प्रत्याशी उतारे हैं, जैसे कि मुजफ्फरनगर में दारा सिंह प्रजापति को दे दिया, प्रजापति समाज से आते हैं, और मेरठ में त्यागी को दे दिया, देवव्रत त्यागी को। तो मायावती ने यह भी इस तरह की भी कोशिश की है, वहां पर गाजियाबाद में ठाकुर को उतार दिया। तो मायावती को जहां लगता है कि जहां बीजेपी जीत सकती है वहां बीजेपी का समीकरण बिगाड़ो, और जहां उन्हें लगता है कि मुस्लिम वोट के सहारे सपा जीत सकती है वहां उन्होंने सपा का समीकरण बिगाड़ा है। तो मायावती तो खेल बिगाड़ने में लगी हुई है, लेकिन Akhilesh यादव को तो अपना खेल बनाने की कोशिश करनी चाहिए थी, और उससे भी ब्लेंडर उन्होंने क्या कर दिया, मुस्लिम वोट बैंक को साधने के चक्कर में मुख्तार अंसारी के घर पर पहुंच गए शोक व्यक्त करने के लिए। मुख्तार अंसारी की जेल में बंद था बांदा की, 28 मार्च को डेथ हो गई थी, और कल Akhilesh यादव पहुंच गए उनके घर पर शोक व्यक्त करने के लिए। और वहां जाकर क्या कहते हैं कि इसकी उच्च स्तरीय जांच होनी चाहिए, मुख्तार अंसारी कैसे मारा गया। अरे भाई माफिया था, जेल में बंद था, आपको इतनी सहानुभूति क्यों हो रही है? साफ साफ डॉक्टरों ने कहा है कि हार्ट अटैक के कारण मुख्तार अंसारी की मौत हुई है। अब ये गए क्यों हैं? मुख्तार अंसारी का बड़ा भाई गाजीपुर का सांसद है, बसपा से था 2019 में, इस बार Akhilesh ने उसको टिकट दे दिया है। Akhilesh को लग रहा है कि एक लोकसभा सीट हमारे हाथ में आसानी से आ रही है। दूसरे, उनका एक भांजा या भतीजा है अफजल अंसारी का, गाजीपुर के सांसद का, वो भी विधायक है। मुख्तार अंसारी का विधायक जो है बेटा, वो भी विधायक है जो जेल में है, अब्बास अंसारी। तो एक ही फैमिली में दो दो तीन तीन लोग सपा के हैं। और आप समझ लीजिए कि समाजवादी पार्टी जो मुस्लिम वोट बैंक के लिए थ्रस्ट करती है कि साहब हमको इसकी तरफ जाना है, वो इस बात को भूल जाती है कि इनकी छवि कैसी है प्रत्याशियों की आपके। अब आपको याद होगा कि 2022 का जब चुनाव चल रहा था विधानसभा का उत्तर प्रदेश का, कन्नौज में एक इत्र व्यापारी के घर पर छापा पड़ा था।
समाजवादी पार्टी की बड़ी छवि डैमेज हुई थी, समाजवादी पार्टी को उसका बड़ा नुकसान उठाना पड़ा था। जबकि Akhilesh यादव और मायावती भी 2022 में ये कह रहे थे कि हम साफ सुथरी छवि वाले प्रत्याशियों को टिकट देंगे। Akhilesh यादव ने मुख्तार अंसारी को मना कर दिया था। मुख्तार अंसारी टिकट अपने बेटे को दिलवाना चाहता था, जो मऊ मऊ में है इनके बेटे, लेकिन इन्होंने कहा कि नहीं नहीं नहीं, मेरी पार्टी से मत लो, सुहेल देव राजभर पार्टी है जो ओम प्रकाश राजभर की, उसके मार्फत इन्होंने चुपके से उनको टिकट दिलवा दिया और वो जीत भी गया। तो Akhilesh यादव अपनी समाजवादी पार्टी की जो उनकी खराब छवि है, खासतौर से गुंडा राज वाली जो छवि है, जैसे कि लालू प्रसाद यादव की पार्टी की बिहार में है, उसी तरह की छवि Akhilesh यादव की पार्टी की है कि सपा आएगी तो गुंडा राज होगा, साफ सुथरी छवि वालों को ये वोट, ये टिकट देते नहीं है। तो अब जनता का मूड बदल चुका है। अब जनता ये देख रही है कि साहब ये जो प्रत्याशी है वो प्रत्याशी कैसा है, उस प्रत्याशी की छवि कैसी है, उस प्रत्याशी की बैकग्राउंड क्या है, क्या उस पर कोई क्रिमिनल केस है, क्या वो आपराधिक प्रवृत्ति का है, इन सब चीजों को लोग देखने लगे हैं। लेकिन Akhilesh यादव केवल मुस्लिम वोट हासिल करने के लिए इन सब प्रत्याशियों को टिकट दे रहे हैं। तो इसे क्या कहेंगे? अपने पैरों पर कुल्हाड़ी मार लेने के अलावा और क्या कह सकते हैं इसको आप बताइए। क्या आपने अपने पैरों पर ही कुल्हाड़ी मार ली है? वो काम Akhilesh यादव ने कर लिया है। और ऐसी स्थिति में अगर आप इतने कमजोर तरीके से चुनाव लड़ेंगे तो आप फिर मुझे ये बताइए कि आप 80 की 80 सीटें जीतने से उत्तर प्रदेश में कैसे रोक सकते हैं भारतीय जनता पार्टी को? नरेंद्र मोदी तो इसके लिए काम कर रहे हैं, लेकिन आप यानी कि Akhilesh यादव बिल्कुल ठीक इसके उलट काम कर रहे हैं। तो मेरा मानना है दोस्तों कि Akhilesh यादव को इस स्थिति में अपने प्रत्याशियों के सपोर्ट में उतरना चाहिए, रैलियां करनी चाहिए, सभाएं करनी चाहिए। लेकिन वो कर क्या रहे हैं? वो जा रहे हैं कहाँ? मुख्तार अंसारी के घर पर। अब देखिए, जहां आठ चरणों, आठ सीटों पर जहां चुनाव होने हैं, वहां पर कहीं पर भी Akhilesh यादव ने कोई रैली आयोजित नहीं की है। अभी तक Akhilesh यादव को मैंने देखा नहीं कोई बड़ी रैली आयोजित की हो, और चुनाव सिर पर आ गया है। आज हम आठ तारीख में बैठे हुए हैं और चुनाव प्रचार खत्म हो जाएगा उन्नीस से दो दिन पहले सत्रह की शाम को। कुल मिलाकर नौ दिन बचते हैं आठ लोकसभा सीटों के लिए। लेकिन Akhilesh यादव की कोई प्लानिंग इस तरह की नजर नहीं आ रही है कि वो अपने इन प्रत्याशियों को कैसे सपोर्ट करेंगे। तो आप भूल जाइए Akhilesh जी कि आप मोदी को या योगी को उत्तर प्रदेश में रोक सकते हैं या चौक कर सकते हैं। ये जो आठ की आठ सीटें हैं, मुझे तो अभी तक ये नजर आ रहा है, इसमें अगर एक आध छोड़ दूं मुरादाबाद, रामपुर वगैरह, मुझे आठ की आठ सीटें बीजेपी जीतती हुई नजर आ रही है। देखते हैं अब क्या होता है भविष्य के गर्त में। आप सब लोगों से निवेदन है कि अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर अवश्य कीजिएगा और अपना फीडबैक नीचे कमेंट बॉक्स में अवश्य डालिएगा।
आपके फीडबैक को मैं पढ़ता हूँ, मैं क्वेश्चंस के जवाब भी देता हूँ और हमारे चैनल को सपोर्ट करें। ये UPI ID है, ये क्यूआर कोड है, इसको स्कैन करके हमें सपोर्ट कर सकते हैं। विदेश में कहीं रहते हैं तो PayPal ऐप है, उसके माध्यम से किसी भी देश में आप हमें कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। कंट्रीब्यूशन करते रहिए, सहयोग करते रहिए, वीडियो पसंद करते रहिए। आपसे फिर मुलाकात होगी। नमस्कार।
अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशंस के लिए Bell Icon को प्रेस।